नमिश्कार मेरिचा सिंग स्वागित करती हूँ हमारे खास कारिक्रम आज की राशी फल में आज बताएंगे कि आपका दिन कैसा बीतने वाला है पूरे दिन आपको किन-किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईउं को करके आप परिशानियों जे चुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास रो आज का राशी फल मेश राशी समय आपके लिए अनुकूल रहेगा उच्चपद पर प्रतिष्ठित व्यक्तियों से संपर्क इस्थापित होंगे साहस एवं पराक्रम में व्रिधी होगी उपाई सूरे मंत्र का लाल चंदन की माला पर 108 बार जाब करें व्रिषब राशी कारिशेत्र में नए मित्र बनेंगे नौकरी में वाहन सुक मिल सकता है बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा उपाई रिंड मुक्ती बीसा यंत्र की पूजा करें मिथुन राशी राजनीती में विरोधियों पर भारी पड़ेंगे पोट का चहरी के मामले में निर्ने आपके पक्ष में आएगा किसी व्यापारिक यात्रा पर जा सकते हैं उपाई अपने पूजा घर में नर्मदेश पर शिवलिंग इस्थापित कर उन पर जल चणाएं करक राशी कारिशेत्र में विबन बाधाओं का सामना करना पड़ेगा व्यापार में नए प्रयोग लापकारी सिद्ध होंगे नए व्यापार शुरू कर सकते हैं उपाई आप प्राता काल उठकर दोनों हाथ की हतेलियों को देखकर तीन से चार बार अपनी चहरे पर फेरे सिंग राशी उद्योग धन्दे में प्रगती होने के योग हैं व्यापारे के स्थल पर स्वास्ति पर अधिक ध्यान देना होगा नौकरी में मन चाहे जगा अस्थानांतरन होगा उपाई करिश्न मंत्र का तुलसी की माला पर 108 बार जाब करे कन्या राशी किसी अभिन मित्र से भेट होगी संतान पक्ष से शुप समचार मिलेगा नौकरी में पदोन नती के योग बनेंगे उपाई गेहु और गुड का दान करे तुला राशी अकारण पिता से मत्भेट हो सकते है कारिशेत्र में कारे का दबाब अधिक रहेगा किसी अन्य के जगडे के बीच में ना पड़े उपाई माथे पर केसर का तिलक लगाए व्रिश्यक राशी कारिशेत्र में मानसिक तनाव एवं चुड़चुड़ा पन रहेगा वाहन धी में चलाए नौकरी में इस्थान परिवर्तन के योग बनेंगे उपाई स्त्रीयों का सम्मान करे धनू राशी किसी अभिन मित्र से भेट होगी व्यापार में लगन पूर्वक कारे करे परिक्ष्वा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी उपाई श्री हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाए मकर राशी किसी महत्वपून कारे का नेत्रत्व करने का अवसर प्राप्त होगा व्यापार में उन्नती के साथ विस्तार होगा कोट का चहरी के मामले में सफलता मिलेगी उपाई हरा चारा गाएं को खिलाएं कुम्ब राशी आध्यात्मिक शेत्र में विशिष्ट व्यक्तियों का सहयोग एवं सानिध्य मिलेगा शासन सत्ता का लाप मिलेगा व्यापार में पिता से सहयोग एवं सानिध्य मिलेगा उपाई सोते समें लोटे में शुद्ध जल भर कर सिरहाने रखे और सुभा उठकर उसे बबूल के व्रक्ष की जड़ में डाल दे मीन राशी कारिशेत्र में व्यर्थ भाग दोड अधिक बनी रहेगी व्यापार में कड़ी प्रतिस परधा का सामना करना पड़ेगा राजनीती में भाशन देते समय अपने शब्दों के चैन पर अधिक ध्यान दे उपाय अपनी माता से थोड़ी ही चांदी लेकर अपने पास रखें जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सामित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते ही ताकि वो अपनी दंचारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तवाम ख़बरों की जानकारी के लिए बने रहे हैं से नियूस भारत के साथ हर कावर आपके साथ आपके हाथ